अगर आप चाह रहे हैं एक बहुती बड़ी है बजट स्पोर्ट्स मोटर साइकल का तो आज मैं इस गाड़ी का रिव्यू करने जा रहा हूं तो आज इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा दी ओल न्यू टीवी ऐसा पाचे आरार 310 का बी एस सिक्स वर्जन और इसमें जो भी चेंजेस किये गया है मैं आपको सारे चीज़े काफी डीटेल में बताऊंगा तो इसमें जो मेजर चेंज है वो है इसका इंस्ट्रुमेंट कॉंसोल जी हाँ आप इसमें आपको एक कलरफूल टी एफटी स्क्रीन मिलता है जिसमें की गाड़ी से रिलेट काफी सारे इंफर्मिशन्स होते हैं और आप उसको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के जरिये कनेक्ट कर सकते हैं और सारी डीटेल्स देख सकते हैं तो अगर आज काई वीडियो आपके किसी काम आता है तो मेरा चनल जरूर से सब्सक्राइब कीजिएग या फिर टीवेस से रिलेटेड दूसरी प्रोडक्ट तो प्लीज विजिट करें रैंबो टीवेस इंफरंट आप साइन्स कोलेज राइपोर अगर आप साइन्स कोलेज राइपोर तो चलिए दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं हम इस गाड़ी के एक्स रोम प्राइसिंग की तो इस गाड़ी का एक्स रोम प्राइस है 2.4 lakh रुपीज एक्स शोरूम और अब बात करते हैं इस गाड़ी में मिलने वाले एंजिन स्पेसिफिकेशन की तो इस गाड़ी में आपको मिलता है बहुत ही बढ़िया 313 cc, single cylinder, 4 valve, fuel injected, liquid cooled petrol engine जो की 34 bhp की power 9700 rpm और 27.3 newton meter का torque 7700 rpm जेनरेट किया गरेगा और ये mated है 6 speed gearbox के साथ और ये है BS6 compliant engine और इसका mileage रहने वाला है 30 km per liter तक का highway पे और इस गाड़ी की fuel tank capacity है 11 liters की और इस बात बता देता हूँ कि इस गाड़ी में एक ये भी खास feature है कि अब आपको ये गाड़ी 4 तरह के driving modes के साथ मिलती है एक है track mode, एक है sport mode, एक है urban और चौता है rain mode तो अगर आपको इसके अलग-अलग driving modes को activate करते हैं तो आपको अलग-अलग जो इस गाड़ी से power है वो निकल कर आते हुई नजर आएगी तो अगर आप इस गाड़ी को track mode या फिर sport mode पर डालते हैं तो ये गाड़ी generate करेगी 34 bhp की power और 27.3 newton meter की torque जो की इसकी maximum power output है और अगर आप इस गाड़ी को urban या फिर rain mode पर डालते हैं तो इस गाड़ी का जो power है वो कम हो जाएगा और ये urban और rain mode पर generate करेगी लग-भग 25 bhp की power 7600 rpm और 25 newton meters की torque 6700 rpm और मैं बता दूँ की tvs अपाचे rr310 tvs की एक flagship motor cycle है और इस गाड़ी का weight है 170 kg का seat height है 810 mm का और ground clearance है 180 mm का और इस गाड़ी की chassis है ट्रेलीस frame पर बनाई गई जो की काफी एक strong chassis है और safety के तौर पर इस गाड़ी में आपको बहुते बड़ी है dual channel ABS मिलता है और यह देख सकते हैं यह गाड़ी की चावी तभी मैं इसका जो instrument cluster है जो इस गाड़ी का सबसे बड़ा highlight है वो आपको मैं on करके अभी दिखा देता हूं तो हम यहां से गाड़ी को on कर लेते हैं और यह आपर time show हो रहा है उसके नीचे मैन्यू लिखा गया है और यह टाको मीटर देख सकते हैं और अभी यह दे मूट पर है इसले से वाइट कलर की चो लाइट है वो दिख रही है और यह देख सकते हैं इसका टाको मीटर यह न्यूटरल जो गियर पोजिशन शो कर रहा है औ और इंडिकेटर का signal देख सकते हैं night mode करेंगे तो इसका instrument console है वो कुछ अंधेरे type का हो जाएगा जो color है वो dark हो जाएगी और यह menu मैंने दबाया यहां पर देख सकते हैं बटन दिये गए आपको जिसे कि आप इसके MID को control कर सकते हैं multi information display को यह राइट मोड है राइट मोड मे ABC देख सकते हैं और उसके निचे माई वेकल वेकल में service reminder है और performance record performance record खुलने पर माइलेज speed app lap timer दिखता है और service में देख सकते हैं कितना दीन बजाए service के लिए और कितना चला है शो होता है और preference में देख सकते है connectivity connectivity में जाते हैं तो प्रिए device and display call setting दिया गया है और device का नहीं दिया गया है और display setup में देख सकते हैं automatic या manual कर सकते हैं यह देख सकते हैं कुछ इस तरह से और उसके नीचे date और उसके नीचे day and night mode उसे भी आप जैसा मैंने बताया था तो ये इस तक है इस त कहते हैं में भी जो भी एक जिसे ढ़ी है ऑप सकते हैं अर Australian और का विद्याट कर सकते हैं जो आपको देखना है ऑर सामने में दिखा सकते हैं और यह देख सकते हैं Average mileage IMI और काफी सारी चीज़े जो है गारी के ज़रूरत के features वह सारी चीज़ें इसमें आपको देखने को मिला करेंगे तो बोल सकते हैं काफी ज्याधा जरूरत से भी ज्यादा इसमें आपको जो फीचर्स हैं गारी से रिलेटेड वह दिखती हैं और इसका बटन देख सकते हैं उपर में हजाट के लिए लैम भी मिलता है जिससे की चारो लाइटे जलती है यह देख सकते हैं उसे हजार लाइट कहा जाता है और फ्रेंट में फूल एलेड सकते हैं यह देख सकते हैं इसका हजार लैम अब इसे बन बन कर देता हूं और इंडिकेटर के लिए और होने के लिए बटन और यह क्लच चुकि काफी लाइट है स्लीपर क्लच मिलता आपको इसमें बहुत ही बढ़िया और इसका हैड लैंप हाई बीम के लिए कंट्रॉल काफी अच्छी में की फीचर्स दिये गए हैं प्राइस को देखते हुए और इसका जो इंजन है वो बीम डबलू सोर्स है और देख सकते हैं इसके सेलफ स्टार्ट के लिए बटन इसमें भी किल स्विच यहीं पर दिया गया है और इसका जो इंजन बीम डबलू ने बनाया है और यह हैंडल बार देख सकते हैं जो क्लीप ओन हैंडल बार है काफी ज्यादा प्रीमियम टच दे रहा है गाड़ी को और फ्यूल टैंक देख सकते हैं काफी ज्यादा बॉल्ड एंड मस्कूलर लुक आ रही है इसके इसमें की एक होर्स का जो ब्रेंड है वो बनाया गय है एक है रेसिंग रेड एंड एक है टाइटेनियम ब्लैक तो अभी आप देख रहे हैं इसका टाइटेनियम ब्लैक कलर जो कि मुझे बहुत ही ज्यादा अच्छा लगता है और दी हो एक सी देख सकते हैं इसका एंजिन जो है वो रिवर्स इनक्लाइन है पीछे की और जब करेंगे इसका oil brake का और इसका monoshock absorber देख सकते हैं पीछे पर जो काफी अच्छी soft tuning के साथ आता है और जो में reverse inclined बोल रहा था वो देख सकते हैं जो engine का exhaust निकला है और डायरेक्ट पीछे की और निकला है तो यह होता है रिवर्स इंग्लाइंड इंजन देख सकते हैं डायरेक्ट आपको आपको सालेंसर जो है वह यहीं पर दीखेगा बाके गाडियों में सामने की ओर से निकलते में पूरे पीछे तक जाता है सालेंसर और सीट देख सकते हैं जिसमें की लॉक आप इजिली ओपन एंड लॉक हो जाता है यह और यह जो व्रैपिंग है वह भी मिलती है और यह ग्रैब हैंडल पैसेंजर के लिए तो काफी अच्छी डिजाइन दी गई है इसमें यहां पर भी देख सकते हैं जो नेट वाले डिजाइन है वो बनाया गया है और यह इसका साइलेंसर क्योंकि काफी बढ़िया लग रहा है गार के लुक को काफी जादा इनहेंसिंग बना रहा है और यह फूट पैक्स देख आरे मट गार्ड देख सकते हैं काफी अच्छे इसमें आपको मट गार्ड मिलते हैं अब यह दिख सकते हैं और ग्रिपिंग जो है टायर्स की बहुत ही जबरदस्त दी गई है और इस पोटी चैने स्प्रॉकेट दिये गए हैं जो कि खुले हैं काफी बढ़िया लग रहे ह और 6-speed का gearbox आपको इस गाड़ी में देखने को मिलेगा और यह देख सकते हैं ग्रिप जो कि मिशलीन के टायर्स है काफी एठी सॉफ्ट माटेरियल यूज के रही है तो काफी अच्छी आपको कॉर्णरी करने में काफी अच्छी स्टेबिलिटी मिलेगी और इनकी साइज है 150 by 60 और 17 इंचेज की ट्यूबलेस एडियल डायर्स और यह फूट पैक्स देख सकते हैं और एक गियर पैडल देख सकते हैं सिंगल गियर पैडल मिलता है आपको इसमें 6-speed का एक गियर डाउन और बागे के पास गियर उप साइट पर और यहां से इंजन और फिल अप और एक साइट प्रोफाइल देख सकते हैं गाड़ी काफी जबरदस्त लग गई है और बात करें सस्पेंशन सेटप की तो यूएसडी फोर्क मिलते हैं यूएसडी मतलब अपसाइड डाउन फोर्क सस्पेंशन सेटप तो काफी अच्छी सॉफ्ट ट्यूनिंग के साथ आत गाड़ी और यह लुक्स काफी अच्छी ग्रिपिंग करते हैं यह देख सकते हैं टायर कि डी रिजाइन को फेल को आप देखकर समझे सकते हैं कि त्यस्रीक डियुक्याडी गाड़ी जूए प्रॉवाइट करी और यह देख सकते हैं बलेक लर एक